स्वागत है दोस्तों, भारतीय सिनेमा से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने आएंगे। दोस्तों ये प्रश्न पूछे लिए जाते हैं भारतीय सिनेमा से जुड़े हुए, आपको नहीं पता रहते हैं, आप गलत कर देते हैं या फिर आप तुक्का मारते हैं। अगर आपने अगर ज़्यादा बारीक से जीएस पढ़ी है तो आप अगर इसे पढ़ते हैं तभी आप कर पाते हैं। दोस्तों एसएससी में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, Group D, एनटीपीसी, इतने क्वेश्चन कई टाइम में एनटीपीसी यानी कि एक परीक्षा कई बार कई पालियों में कई दिनों में कराई जाती है, तो उसमें भारतीय सिनेमा से जुड़े प्रश्न आते हैं, चाहे वो Group D हो, चाहे रेलवे का वह एनटीपीसी हो या अदर एग्ज़ाम हो। ठीक है, तो शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर। सिनेमा जगत के इतिहास से जुड़े हुए हैं और अगर आप नोट करना चाहें उन प्रश्नों को तो आप नोट कर सकते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। हाँ, फिल्म, भारत की पहली टाकी फिल्म कौन सी थी? ठीक है, बोलने वाली। दोस्तों अगर आपको उत्तर पता है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है एसएससी में, UPSSSC में और अन्य कई एग्जामों में ये प्रश्न पूछा गया है और ये बहुत भारतीय सिनेमा से जुड़ा हुआ बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, इसके ऑप्शन है आलम आरा, इसका दूसरा ऑप्शन है पुंडलिक, तीसरा ऑप्शन है राजा हरिश्चंद्र, फिर चौथा ऑप्शन है नल दमयंती। ठीक है, इसका उत्तर अगर देना चाहें तो कमेंट बॉक्स में आप दे दें। दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह ए आलम आरा, 1931 में रिलीज, इसके निर्माता इंपीरियल कंपनी थी, आदर आदरेसिर ईरानी इसके डायरेक्टर थे। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे भारतीय सिनेमा का पितामह कहा जाता है? पहला ऑप्शन है धुंडीराज गोविंद फाल्के, दूसरा दादा साहब फाल्के, तीसरा ऑप्शन है ए और बी दोनों, या फिर डी मणि सेठना। ठीक है, तो दोस्तों इसका उत्तर क्या होगा? कई लोग इसमें दादा साहब फाल्के लगाएंगे जो कि सही भी है, लेकिन नहीं, इसमें धुंडीराज गोविंद फाल्के और दादा साहब फाल्के दोनों सही हैं, दोनों को भारतीय सिनेमा का पितामह कहा जाता है। ठीक है, ए और बी यानी कि तीसरा ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न, भारत में पहला सिनेमा कहाँ प्रदर्शित किया गया? ऑप्शन है हिंदी रंगमंच कोलकाता में, वांटकिस होटल बॉम्बे जो मुंबई में है, तीसरा ऑप्शन है एथेनियम और चौरंग थिएटर, डी लाफ्ट फेयर। इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वह है बी वेंटकिस होटल बॉम्बे में पहला, भारत का पहला सिनेमा प्रदर्शित किया गया था। अगला, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न, भारत में पहली किस विदेश फिल्म का प्रदर्शन किया गया, यानी हॉलीवुड फिल्म जो कि देश के बाहर बनी, उसका, उस फिल्म का प्रदर्शन भारत में कब हुआ, कब पहली बार हुआ? ऑप्शन है magic lamp, arrival of the train, life of Christ या सी पर्थ। इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा, कमेंट में अगर पता है तो लिख दीजिए। जो मैं फिल्म बताऊंगा इसका सही उत्तर वो उसका आप सन लिख दीजिए, किस सन में ये प्रदर्शित हुई थी इंडिया में, ठीक है। इसका जो सही उत्तर है वह है सी लाइफ ऑफ क्राइस्ट, ठीक है, जो भारत में पहली कोई विदेश फिल्म थी जिसका प्रदर्शन भारत में हुआ था। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भारत की पहली स्वदेशी रंगीन फिल्म थी, यानी कि कलरफुल, ठीक है, कलरफुल फिल्म कौन सी थी? ऑप्शन है आलम आरा, दूसरा ऑप्शन है पाथेर पांचाली, तीसरा ऑप्शन है किसान कन्या, चौथा ऑप्शन है देवदास। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की पहली स्वदेश स्वदेशी रंगीन फिल्म थी? ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वह है किसान कन्या। उन्नीस सौ सैंतीस में ये रिलीज हुई थी, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है वह है, निम्नलिखित में से किसने भारत का पहला सिनेमा थिएटर का निर्माण किया था? भारत का पहला सिनेमा थिएटर का निर्माण किया था। ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है लुमियर ब्रदर्स, दूसरा ऑप्शन है मणि सेठना, तीसरा ऑप्शन है दादा साहब फाल्के, चौथा ऑप्शन है धीरेन्द्र नाथ गांगुली। दोस्तों कुछ प्रश्न आपको बहुत ही नए लग रहे होंगे, लेकिन ये प्राचीन भारतीय सिनेमा से जुड़े हुए हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपके परीक्षा में इसी प्रश्नों में से आएंगे, ये आप मानकर चलिए, ठीक है। जो इसका जो सही उत्तर है, आप कई लोग इसमें दादा साहब फाल्के लगाएंगे, लूमियर्स ब्रदर्स लगाएंगे, लेकिन जो इसका जो सही उत्तर है वह है पी मणि सेठना। उन्होंने उन्नीस सौ चार में भारत का पहला सिनेमा, सिनेमा थिएटर का निर्माण किया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित में से किसने सिनेमेटोग्राफ का आविष्कार किया था? ऑप्शन लुमियार ब्रदर्स, वही ऑप्शन है, मणि सेठना, दादा साहब फाल्के, धीरेन्द्र नाथ गांगुली। इसका जो सही उत्तर है वह यह है, जो आप सोच रहे हैं बिल्कुल सही है, क्योंकि इसका सही उत्तर है ए, लुमियार ब्रदर्स। अठारह सौ पंचानबे को पेरिस, जो कि फ्रांस में है, दुनिया का पहला सिनेमा या सिनेमेटोग्राफर का आविष्कार किया गया था। ठीक है, लुमियार ब्रदर्स पहला सिनेमेटोग्राफर का आविष्कार किया था इन्होंने। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने भारत में पहली पूर्ण स्वदेशी मूक फीचर फिल्म बनाई थी? ऑप्शन है लुमियार ब्रदर्स, मणि सेठना, दादा साहब फाल्के और धीरेन्द्र नाथ गांगुली। इसका उत्तर आप सभी को पता होगा। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है दादा साहब फाल्के। मूक पिक्चर की थी राजा हरिश्चंद्र, 1913। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस क्षेत्रीय फिल्म को कॉलीवुड के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है Punjabi film, Tamil cinema, Marathi cinema, Malayalam cinema. दोस्तों कॉलीवुड, कॉलीवुड जानते होंगे आप, अच्छा प्रश्न है, उत्तर दे सकते हैं आप, देना चाहें कमेंट बॉक्स में, क्योंकि कमेंट बॉक्स ऑन है। ठीक है, इसका जो सही उत्तर है वो मैं आपके लिए छोड़ जाता हूँ, आप इसका उत्तर स्वयं दीजिएगा। ठीक, कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भारतीय सिनेमा की पहली भारतीय महिला निर्माता और निर्देशक थी? अच्छा फिल्म, अच्छा प्रश्न है ये, और इसके ऑप्शन है, पहला जो है फातिमा बेगम, दूसरा है डब्ल्यू एम खान, तीसरा ऑप्शन है आलम आरा, चौथा ऑप्शन है अर्देशिर ईरानी। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वह क्या होगा ये बता दीजिए। इससे पहले मैं कुछ आपसे कहना चाहता हूँ, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आप S S C, U P triple S C, railway की तैयारी कर रहे हैं तो उन विद्यार्थियों के पास ये वीडियो पहुँचा दीजिएगा, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही अच्छे हैं दोस्तों। फिर आपको मैं ऐसे प्रश्न दूंगा जो आपके परीक्षाओं में पूछे गए हैं भारतीय सिनेमा से जुड़े हुए, और वो अक्सर पूछे जाते हैं, रिपीट होते हैं। ठीक है, इन प्रश्नों में से भी आपको रिपीट प्रश्न मिलेंगे। ठीक है, अगर आप चेक करना चाहें तो चेक कर लीजिएगा। ठीक है, एसएससी का कोई पेपर उठा लीजिएगा, ठीक है, उसमें आपको मिलेंगे, और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह है ए है फातिमा बेगम। 1926 में इन्होंने एक फिल्म का निर्माण किया था, वह थी बुलबुल ए पस्ताना, पस्तान। ठीक है, तो फातिमा बेगम भारतीय सिनेमा की पहली महिला निर्माता और निर्देशक थी। दोस्तों ये अंतिम प्रश्न था, आपको कैसा लगा वीडियो ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइएगा, लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद।